नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा अपडेट में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर आ रही rajasthan mausam vibhag के अनुसार कि मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका और पश्चिम विक्षोभ के चलते हुए मौसम में जो अलर्ट हो चुका है और अगले कुछ घंटों में भारी बारिश के साथ साथ ओलावृष्टि और भयंकर चक्रवाती तूफान की चेतावनी जारी कर दी गई है। तो जान लेते हैं आगामी दिनों में मौसम किस प्रकार बना हुआ है। इससे पहले बात कर लेते हैं बीते 24 घंटों में किन किन जिलों में बारिश देखने को मिली, यानी मौसम किस प्रकार बना हुआ था। तो दोस्तों अधिकतर जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिली और अधिकांश जिलों में आंशिक रूप से बादल छाए रहे और कुछ जिलों में ओलावृष्टि भी देखने को मिल सकती है। तो जान लेते हैं कि मौसम है जो 8 जनवरी को और किस प्रकार मौसम रहने वाला है। तो आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आईएमडी विभाग यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं जिले बाय जिले कि मौसम किस प्रकार रहने वाला है।
तो दोस्तों बात कर लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक कि किस प्रकार मौसम बना हुआ है, यानी 8 जनवरी 2022 का जो मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है। तो जान लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक। तो दोस्तों 8 जनवरी को भी येलो अलर्ट जारी कर रखा मौसम विभाग ने और हल्की मध्यम बारिश ही देखने को मिलेगी इन जिलों में। और जबकि मौसम है जो सर्वाधिक राजस्थान के अधिकतर जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। जबकि दोस्तों हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, चूरू और नागौर, इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, ये जयपुर आदि जिले दोस्तों ये जिले अलर्ट रहने वाले हैं, यानी हल्की मध्यम बारिश के साथ साथ ओले अवृष्टि और शीतल पवनें लहरें चल सकती हैं, जिससे भयंकर सर्दी बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। जबकि दोस्तों बात करें इधर से कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़, चित्तौड़गढ़ आदि जिलों में हल्की बूंदाबांदी भी देखने को मिल सकती है, आंशिक रूप से बादल छाएंगे और भयंकर सर्दी बढ़ने की संभावना बनी हुई है। दोस्तों जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग में भी मौसम है जो अलर्ट रह सकता है। अब बात कर लेते हैं तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि 9 जनवरी 2022 का मौसम है जो किस प्रकार रहेगा, मौसम विभाग के मुताबिक जान लेते हैं। तो दोस्तों वो स्थिति बनी हुई है, यानी तीनों डेटों में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया मौसम विभाग ने और हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी तीनों डेटों में ही, आंशिक रूप से बादल छाएंगे दोस्तों। और इन जिलों में मौसम है जो सर्वाधिक अलर्ट रहने वाला है, यानी बीकानेर संभाग के ये जिले जो दोस्तों जैसे हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, चूरू, नागौर, इधर से झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर, दौसा आदि जिलों में हल्की मध्यम बारिश के साथ साथ ओले अवृष्टि भी देखने को मिल सकती है। अगर मौसम विभाग के अनुसार कोई भी न्यूज अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल के माध्यम से।